हेलो एवरीवन, मैं सुरेंद्र पूनिया, Ours Academy के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सबका स्वागत है। आप सबको पता है कि हमारा जो सब्जेक्ट रहेगा आज वो मैथमेटिक्स है और मैथमेटिक्स में भी हम एक इम्पोर्टेंट सब टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है sequence and series. ये चैप्टर आपको प्लस वन में पढ़ने को मिलता है। प्लस वन में ये चैप्टर नंबर है नाइन और इसका कंपटीशन में एक बहुत बड़ा महत्व है इस चैप्टर का। कोई भी आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम दोगे, जैसे आपने B.Sc Agri का एग्जाम देना है प्लस टू बेस पे, या आपको आई I T JEE का एग्ज़ाम देना है, या आपको nda का एग्ज़ाम देना है, या किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम जिसके अंदर प्लस वन प्लस टू का मैथमेटिक्स आता है, उसमें इस चैप्टर का बहुत बड़ा रोल रहेगा। तो आज हम इस चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं और क्योंकि मेरा जो पढ़ाने का वे रहता है मैथमेटिक्स में वो शॉर्टकट का ज़्यादा रहता है, थ्योरी पार्ट्स के साथ साथ हम शॉर्टकट का ज़्यादा यूज़ करेंगे, क्योंकि कंपटीशन के अंदर आजकल क्या सिनेरियो चल रहा है कि टाइम जो होता है क्वेश्चन को अटैम्प्ट करने का वो हमें कम मिलता है। तो कम टाइम को ध्यान में रखते हुए हमें मैक्सिमम क्वेश्चन सोल्व करने होते हैं। उस टाइम ये शॉर्टकट बहुत बड़ा आपकी हेल्प करेगा, बहुत बड़ी हेल्प मिलेगी आपको इस पार्ट से कि आपको कैसे उस चीज़ को सोल्व करना और ईजी लैंग्वेज में आप सोल्व कर पाएंगे। तो मेरी कोशिश रहेगी कि आपका ये टॉपिक इजी, ईजिली आप सोल्व कर पाएँ, टफ से टफ क्वेश्चन को भी आप कुछ, कुछ सेकंडों में सोल्व कर लें। इस तरह की टेक्निक के साथ हम इस चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि आप सबको ये टॉपिक बहुत समझ, बहुत पसंद भी आएगा और आप इंटरेस्ट भी लेंगे। तो चलो देखते हैं, हमारा टॉपिक है sequence and series. Sequence and series का सबसे पहले आप मीनिंग समझिए क्या होता है। सीक्वेंस का मीनिंग होता है भी कोई भी टर्म्स जो होती हैं आपस में एक दूसरे से किस तरीके से रिलेटेड हैं। जैसे कोई टर्म आपने लिख दिया, कोई भी नंबर लिख दिया, जैसे मैंने यहाँ फोर लिख दिया, यहाँ फाइव लिख दिया, यहाँ एट लिख दिया, यहाँ इलेवन लिख दिया, यहाँ सिक्सटीन लिख दिया, यहाँ पे रैंडमली कुछ भी नंबर उठा के लिख दिया, तो ये टर्म आपस में एक दूसरे से कोई रिलेशन इनका नहीं है। तो ये नॉर्मल नंबर्स काउंट होंगे, इसकी कोई सीरीज से इसका कोई लेना देना नहीं है, ना इसका कोई लेना देना सीक्वेंस के साथ है। बट यही नंबर्स अगर हम किसी एक पार्टिकुलर रिलेशन के साथ रख दिए जाएं तो इनको एक नाम दे दिया जाता है जिसको हम बोलते हैं सीक्वेंस। जैसे मैंने लिखा टू, फिर लिखा मैंने फाइव, फिर लिखा मैंने एट, फिर लिखा मैंने इलेवन एंड सो ऑन। तो इसमें आपको देखने को क्या मिलेगा कि इनके जो बीच का जो डिफरेंस है या इनमें आपस में जो टर्म्स के बीच में जो रिलेशन है वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कॉमन है। वो डिफरेंस को देख के भी कॉमन हो सकता है, वो रेशियो को देख के भी कॉमन हो सकता है, वो मल्टीपल के पार्ट से भी कॉमन हो सकता है कि जैसे मल्टीपल टर्म चल रही हो वो उस पार्ट में भी हो सकता है। तो ये जो चीज़ें होती हैं देखने की, इनको फिर हम बोलते हैं सीक्वेंस। तो ये कहलाती है सीक्वेंस।
ये सीक्वेंस नहीं है। ठीक है जी। अब सीक्वेंस के बाद अगला नाम आता है इसमें सीरीज। सीरीज का क्या मीनिंग है यहाँ पे? सीरीज का मीनिंग है भी ये जो नंबर्स हमने लिखे हैं ये आपस में एक दूसरे के साथ किस रिलेशन से अटैच हैं। जैसे सपोज करो मैंने लिख दिया two plus five plus eight plus eleven and so on, तो ये बन जाएगी सीरीज। क्या बन जाएगी ये? सीरीज। तो ये सीरीज कैसी भी हो सकती है, टर्म्स हैं उनका आपस में रिलेशन है, इनको आपने बीच में प्लस का यूज किया तो प्लस सिंबल चलेगा। अगर हम इसके अंदर बीच में मल्टी इसमें डिवाइड का या कोई और सिंबल यूज करेंगे माइनस वगैरह का या प्लस का या माइनस का, तो ये भी अपने आप में क्या कहलाती है? सीरीज ही कहलाती है। मतलब सीरीज का मतलब होता है जो टर्म्स दी हुई हैं, नंबर्स दिए हुए हैं, वो एक दूसरे के साथ किसी ना किसी रिलेशन से या सिंबल से अटैच हैं। जो सिंबल प्लस का हो सकता है, माइनस का हो सकता है, मल्टीप्लाई का हो सकता है, डिवाइड का हो सकता है, पावर्स का हो सकता है, वो किसी का भी हो सकता है। तो this is called series and this is called sequence, जिसमें जो नंबर्स हैं वो कॉमा के अंदर है और लेकिन आपस में एक रिलेशन है उनके बीच में, वो डिफरेंस का भी हो सकता है, डिवीजन, डिवीजन का भी हो सकता है, मल्टीपल का भी हो सकता है, वो कैसा भी हो सकता है। This is called sequence and series. तो ये इंट्रोडक्शन था भी सीक्वेंस क्या होती है और सीरीज क्या होती है। अब हम डिस्कस करेंगे भी sequence and series के अंदर जो टर्म्स हमें मिलती हैं किस किस तरह के टॉपिक डिस्कस किए जाएंगे। तो इसमें जनरली सबसे पहला जो टॉपिक हम डिस्कस करते हैं सीरीज में वो आता है A.P, जिसका नाम है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। ये सबसे इंपॉर्टेंट सीरीज रहती है और ये आप टेंथ क्लास में भी पढ़ते हो A.P, A.P के नाम से, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के नाम से फिफ्थ चैप्टर होता था टेंथ क्लास में, तो वहाँ भी पढ़ने को हमें मिला। लेकिन अब प्लस वन में इसका एडवांस वर्जन आप पढ़ने वाले हो, वो कैसे होगा वो अभी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो सीरीज के अंदर अगला टॉपिक आता है वो आता है G P. A.P के बाद आता है G P, G P के बाद आता है, इन दोनों को कंबाइन करके बनाया जाता है ए जी पी। ये भी, अ, sequence and series का पार्ट है। इसके बाद बहुत सारी सीरीज आती हैं, जैसे सम स्पेशल सीरीज आती मिलेंगी हमें पढ़ने को, सम इंपॉर्टेंट सीरीज मिलेंगी हमें पढ़ने को, और इसके अलावा भी बहुत सारी सीरीज और भी आती हैं, जैसे लॉगरिथम सीरीज है या लॉगरिथम एक्सपेंशन हो गई या एक्सपोनेंशियल सीरीज हो गई, इस तरह की सीरीज भी हमें पढ़ने को मिलेंगी। और ऐसे ही सीरीज चलती रहती हैं, कभी एंड नहीं होता। जैसे ट्रिग्नोमेट्रिक में भी सीरीज बनी हुई है, आप देखोगे साइन सीरीज है, कोसाइन सीरीज है, टेंजेंट सीरीज है, सीरीज बहुत सारी होती हैं। लेकिन हमारे जो सिलेबस में है प्लस वन में या कंपटीशन में हम जो पढ़ते हैं वो लगभग यही सीरीज है जिसको हमने जो सिलेबस में पढ़ा है वो हमने पढ़ा है यहाँ तक, सम इंपॉर्टेंट सीरीज तक पढ़ा है। लेकिन उसके बाद जो है लॉगरिथम एंड एक्सपोनेंशियल सीरीज, ये हम प्लस वन प्लस टू में नहीं पढ़ते, ये पढ़ने को मिलता है ग्रेजुएशन में, BSc first year second year में आती है। लेकिन इनका रोल आजकल कंपटीशन में बहुत ज़्यादा है। B Sc agriculture में अगर मैं बात करूँ फोर ईयर प्रोग्राम में, तो आप ये मान के चलिए टोटल इस चैप्टर में से आठ से लेकर दस क्वेश्चन बनते हैं। अभी बहुत होते हैं आठ से दस question. Total question BSc agriculture में आने होते हैं हंड्रेड, और हंड्रेड में से टेन परसेंट क्वेश्चन तो सिर्फ अकेले इस चैप्टर में से आते हैं, जिसका नाम है sequence and series. कैसे आते हैं वो भी आप देखिएगा। जैसे मैंने आपके सामने लिखा कि हमने यहां तक पढ़ा हुआ है प्लस वन के अंदर, कहां पढ़ा हुआ है हमने इसको, प्लस वन के अंदर पढ़ा हुआ है। तो प्लस वन में आपने सीरीज पढ़ी है, इसका रोल कितना रहेगा, कम से कम पांच या छह क्वेश्चन इसमें से आएंगे, और चार, तीन या चार क्वेश्चन आपको कहां से पढ़ने को मिलेंगे, लॉगरिथम एंड एक्सपोनेंशियल सीरीज में से मिलेंगे। ठीक है जी, चलो एनीवेज, तो आज हमने इंट्रोडक्शन पढ़ा कि sequence and series, इसको हम डिटेल में बात करेंगे इन टॉपिक्स के बारे में भी। A.P क्या होता है, G P क्या होता है, एजीपी क्या होता है, और सम स्पेशल सीरीज में क्या पढ़ेंगे हम, और सम इंपॉर्टेंट सीरीज क्या होती हैं। इसके बाद लॉगरिथम एंड एक्सपोनेंशियल सीरीज भी पढ़ेंगे, जबकि हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है। क्यों पढ़ेंगे मैं रीजन बता चुका हूं, क्योंकि इसके हर साल चार या पांच क्वेश्चन अलग से आते हैं, तो हमें इस पार्ट को भी पढ़ के चलना है यहाँ पे। तो चलो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं sequence and series, और ये इसका इंट्रोडक्शन था। अब हम टॉपिक पे आते हैं, कैसे कैसे आपको पढ़ना है, कैसे कैसे आपने अब तक पढ़ा है, अब नया चेंज क्या आने वाला है, पढ़ने के तरीके में क्या चेंज आएगा वो भी आप देखने वाले हो। और जैसे कि आप सबको पता भी है कि हम, हमने बहुत एक प्रसिद्ध कहावत भी है कि हर कामयाब आदमी कोई अलग काम नहीं करता, काम वही करता है जो सभी करते हैं, लेकिन जो अलग ढंग से करता है वो कामयाब होता है। तो अब आपको मैथमेटिक्स में अपना जो ढंग है काम करने का वो बदलना पड़ेगा। अब आप छोटी-छोटी कैलकुलेशंस में अपना टाइम वेस्ट नहीं कर सकते, कैलकुलेशन को भी स्मार्टली हैंडल करना पड़ेगा। टेक्निकल स्टडी करने की जरूरत है कि जिस काम को आप पहले पाँच मिनट में करते थे, क्या आप उसी काम को पाँच सेकंड में या दस सेकंड में कर सकते हो? तो कर सकते हो, तो कैसे कर सकते हो, वो चीज़ें आपको यहाँ सिखाई जाएंगी। तो ये लेक्चर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो मैं चाहूँगा कि आप लोग सभी इसको केयरफुली के साथ समझें, और ये आपके लिए ही रिकॉर्ड किया गया है ताकि आप लोगों को कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप बार-बार इन चीज़ों को स्टडी कर सकते हैं। चलो देखिए आगे। A P अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, जैसा कि मैंने आपको बताया चैप्टर नंबर है आपका प्लस वन की बुक में मिलेगा, नाइन्थ चैप्टर था।
और इस चैप्टर के अंदर सबसे पहले एक्सरसाइज मिलेगी आपको 9.1, वो सिर्फ इंट्रोडक्टरी टाइप से एक एक्सरसाइज दी हुई है, वो sequence and series का पार्ट तो नहीं है, बट उसमें कुछ ऐसी रीजनिंग टाइप के क्वेश्चंस दिए हुए हैं, वो भी आपको नॉलेज में होने जरूरी है। तो चलो पहले मैं आपको थोड़ा सा उसका डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ कि उस टॉपिक को आप कैसे पढ़ोगे। 9.1 एक्सरसाइज में क्या था, उसमें ना कुछ सीरीज में ऐसी सीरीज दे रखी थी जो डायरेक्ट पता नहीं चलता उसमें क्या रिलेशन है, ढूंढना पड़ता है हमें उसका रिलेशन। तो चलो देखिए कैसे, जैसे सीरीज दे दिया आपको 2 दे दिया, उसके बाद अगले टर्म यहाँ पे दे दी गई सपोज करो 5, उससे नेक्स्ट टर्म आपको दे दी गई सपोज करो 10, उससे नेक्स्ट टर्म दे दी गई 17, उससे नेक्स्ट टर्म आपको दे दी गई 26, और कोई आपसे पूछे नेक्स्ट टर्म बताओ, क्या बताओ इसमें, इसकी नेक्स्ट टर्म बताइए। तो अब आप ध्यान से देखोगे तो ये ना तो A.P का पार्ट है ना ये G P का पार्ट है, तो क्या है ये? तो इसमें एक रिलेशन हमें खुद ही ऑब्जर्व करना पड़ेगा। ये मेंटल लेवल का क्वेश्चन है, या एक्चुअली आप ये कह सकते हो आईक्यू लेवल का क्वेश्चन है, जिसमें अंदर आपको ये समझना पड़ेगा कि इस सीरीज में क्या रिलेशन है। चलो देखते हैं जरा, यहाँ पे कितना डिफरेंस है इसमें 3 का, आगे कितना डिफरेंस आ रहा है 5 का, उसके आगे कितना डिफरेंस आ रहा है 7 का, उसके आगे कितना डिफरेंस आ रहा है 9 का। तो आप देखोगे डिफरेंस चेंज हो रहा है, क्या हो रहा है, डिफरेंस चेंज हो रहा है, लेकिन जो चेंज आ रहा है डिफरेंस में वो भी एक रिलेशन के साथ आ रहा है। तो इस रिलेशन को समझना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। क्या रिलेशन चल रहा है ये, पहले 3 फिर 5 फिर 7 फिर 9, यानी कैसी टर्म्स आ रही हैं, ओड नंबर आ रहे हैं। यानी ओड नंबर में 9 के बाद अगला नंबर क्या आएगा 11, तो यानी कि नेक्स्ट टर्म जो आएगी वो 11 के डिफरेंस पे आएगी। तो आप इसमें 11 ऐड कर दो, अपने आप अपने को नेक्स्ट टर्म मिल जाएगी। तो नेक्स्ट टर्म क्या बन गई 37। तो ऐसे क्वेश्चन आपको 9.1 एक्सरसाइज में दिए हुए हैं। कभी कभार कंपटीशन में एक आधा क्वेश्चन इसका भी देखने को मिल जाता है, तो आपको इस एक्सरसाइज को सिलेबस की बुक में से स्टडी करना पड़ेगा, कंपटीशन का पार्ट नहीं है तो मैं इसको ज़्यादा टच नहीं करूंगा, आपको नॉलेज के लिए मैंने बता दिया। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा किसी भी कंपटीशन का आधार अगर कोई है तो वो है सिलेबस, जो आप पढ़ा है आपने प्लस वन प्लस टू में, वो उसका आधार यानी बेस जो है वो वहीं से उठ के आएगा। तो हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है कि कंपटीशन पढ़ने के साथ साथ आपको सिलेबस भी आना ज़रूरी है। तो मैं मान के चलता हूँ कि प्लस वन का जो टॉपिक है ये हो सकता है आपको याद है नहीं है, या काफ़ी टाइम हो सकता है जब बच्चा प्लस टू करके निकलता है क्लास में से तो उसको इस टॉपिक को किए हुए एक साल या डेढ़ साल का टाइम बीत जाता है, तो उसको याद नहीं रहता भी कैसा था ये। तो मैं आपका जो पढ़ाना पढ़ाऊंगा इस चैप्टर को, तो सिलेबस को भी लेके चलेंगे साथ में भी, सिलेबस में आपने क्या पढ़ा और कंपटीशन में अब आप क्या पढ़ने वाले, तो दोनों चीज़ों को हम एक साथ लेके चलेंगे ताकि सिलेबस भी रिवाइज हो जाए आपका और कंपटीशन भी रिवाइज हो जाए। तो मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात और बताना चाहूँगा, क्योंकि मेरा पहला लेक्चर है ये, तो हो सकता है इसमें मेरी जो टॉपिक रहेंगे इसको जो मेरा बताने का तरीका रहेगा, हो सकता है कि आपको गाइडेंस ज़्यादा मिले पढ़ाने का होता है। पहला लेक्चर में मैं ज़्यादा टॉपिक ना करा पाऊँ आपको, लेकिन वो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको मैथमेटिक्स में आप कोई भी टॉप चैप्टर उठाओगे तो आपको पढ़ना कैसे है। तो मैथमेटिक्स के अंदर आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा कि जब आप मैथमेटिक्स में स्टडी करते हो तो आपको अगर कोई लेक्चर एक घंटे पढ़ाया जाता है टीचर्स के द्वारा, तो आपको सेल्फ स्टडी जो करनी पड़ेगी वो थ्री आवर्स की करनी पड़ेगी। कितने आवर्स की करनी पड़ेगी? थ्री आवर्स की। थ्री आवर्स की स्टडी करोगे तभी आपको जो वन आवर्स का काम करवाया गया तभी आप तीन घंटे में पूरा कर सकते हो जब उसको आप तरीके से पढ़ोगे। तो थ्री आवर्स में कैसे पढ़ना है? सबसे पहले वन आवर में तो आप क्या करोगे, आपको सिलेबस की जो बुक्स है उसको उठाना है। जो टॉपिक यहाँ कंपटीशन में आपको करवाया जा रहा है, टॉपिक कोई भी टॉपिक हो, जो भी टॉपिक करवाया जाएगा उसको पहले आप सिलेबस की बुक में से उसको रिवाइज करो कि सिलेबस में हमने उस टॉपिक को कैसे पढ़ा था, क्या क्या क्वेश्चंस थे, ताकि हमारा सिलेबस रिवाइज होने के बाद 50% तो आपको प्रॉब्लम कंपटीशन में आएगी ही नहीं अगर आपने इसका सिलेबस रिवाइज कर लिया तो। तो सबसे पहले आपको एक घंटे तो आपको स्टडी करना है उसका सिलेबस वाला पार्ट। उसके बाद एक घंटे आपको जो सेल्फ स्टडी करनी है वो क्या करना है उसके अंदर, उसके अंदर जो क्लासरूम में जो आपको यहाँ क्लासरूम में मैंने जो टॉपिक कराया है या किसी भी टीचर ने आपको कोई भी एक घंटे में जो टॉपिक पढ़ाया है उसको रिवाइज करना है, या उन्होंने जिन जिन पॉइंट्स को उठा गए या जो जो क्वेश्चन उन्होंने बोर्ड पे कराए हैं उनको स्टडी करना है, क्योंकि वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कंपटीशन में। क्योंकि टीचर जब भी कंपटीशन पढ़ाता है तो वो वही क्वेश्चन बोर्ड पे कराता है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और एग्जाम में आता है। और उसके बाद वन आवर जो बचेगा आपको सेल्फ स्टडी के दौरान, उस वन आवर में आप क्या करने वाले हो, जो भी आपको उस टीचर के द्वारा कोई असाइनमेंट दी गई है या कोई कंपटीशन की बुक्स दी गई है, उसके अंदर आपको जो प्रैक्टिस सेट दिया गया है प्रैक्टिस करने के लिए, फिर आपको वो प्रैक्टिस सेट भी आपको पढ़ना पड़ेगा। उसके लिए भी आपको एक घंटे का टाइम चाहिए। यानी कि किसी भी टीचर के द्वारा पढ़ाया गया एक घंटे का टॉपिक आपको अच्छी तरह स्टडी करने के लिए खुद को तीन घंटे पढ़ना पड़ेगा, चाहे वो मैथ हो, चाहे वो फिजिक्स हो, चाहे वो केमिस्ट्री हो या बायो हो। तो ये आपको हमेशा रूटीन बना लेना है कि अगर हम तीन सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, तो अगर आपको तीन घंटे कोई भी टीचर एक टॉपिक चैप्टर पढ़ा रहा है तो तीन घंटे के वाले टॉपिक को करने के लिए आपको नौ घंटे देने पड़ेंगे। हर सब्जेक्ट को थ्री थ्री आवर्स में डिवाइड करना पड़ेगा सेल्फ स्टडी के रूप में, तब आप अपने रिजल्ट को बेटर बना सकते हो। अदरवाइज आपके हमेशा वही कमियां चलेंगी, एक सब्जेक्ट अच्छा होगा, एक सब्जेक्ट एवरेज होगा, एक सब्जेक्ट बिल्कुल लो लेवल पे होगा, तो जो लो लेवल वाला सब्जेक्ट है वो आपके रैंक को कभी बढ़ने नहीं देगा। तो सारे सब्जेक्ट को अपर लेवल पे लाने हैं तो आपको टाइम डिवाइड करना पड़ेगा, शेड्यूल बनाना पड़ेगा, रेगुलर वर्किंग का शेड्यूल बनाना पड़ेगा, तब जाके आप इस तरह से अपना रिजल्ट मेंटेन कर सकते हो। तो आज हम जो टॉपिक पढ़ेंगे एक घंटे में, उसको आपको करने के लिए तीन घंटे खुद को भी लगाने जरूरी हैं। तो चलो, हम बात कर रहे थे कि 9.1 जो एक्सरसाइज आपको दी हुई है उसमें कैसे क्वेश्चंस मिलेंगे, ऐसी सीरीज दी हुई मिलेंगी जो या सीक्वेंस दी हुई मिलेंगी जिनका आपस में जो डायरेक्ट रिलेशन है वो हमें नजर नहीं आएगा, बट वो हमें पहचानना पड़ेगा कि वो रिलेशन कैसा है। फॉर एग्जाम्पल, एक तो मैंने ये एग्जाम्पल दिया, एक एग्जाम्पल और भी देता हूं आपको। जैसे हमने एक क्वेश्चन और उठा लिया जिसके अंदर क्या दिया हुआ है हमें, जैसे सपोज करो पहले दे दिया गया यहाँ पे थ्री, उसके बाद इसमें आपको दे दिया गया सेवन, उसके बाद आपको दे दिया गया सिक्सटीन, उसके बाद आपको इसमें नेक्स्ट टॉपिक प्रोवाइड कर दिया गया थर्टी टू, और एकदम आपसे कोई पूछे नेक्स्ट टर्म बताओ, तो जरा सोचो अब क्या होगी नेक्स्ट टर्म। एक सेकेंड आप लगाइए भी, यहाँ पे पहले थ्री है, उसके बाद सेवन है, उसके बाद सिक्सटीन, उसके बाद थर्टी टू, तो नेक्स्ट टर्म क्या होगी उसको कैसे पहचानोगे आप? इन दोनों में डिफरेंस देखो कितना है, फोर का, इन दोनों में डिफरेंस कितना है नाइन का, इन दोनों में डिफरेंस कितना है सिक्सटीन का। इसका मतलब ये क्या चल रहा है, फोर का मतलब है टू का स्क्वायर, नाइन का मतलब है थ्री का स्क्वायर, सिक्सटीन का मीनिंग क्या हुआ फोर का स्क्वायर। तो ये रिलेशन आपको पहचान करनी पड़ेगी भी किस रिलेशन से टर्म चल रही है। तो अगली टर्म क्या आएगी, अगली टर्म आएगी ट्वेंटी फाइव, यानी कि फाइव का स्क्वायर जो बनेगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव इसमें आप ऐड कर दो, ऐड करने से आपको अपने आप ही नेक्स्ट टर्म मिल जाएगी, वो क्या आ गई फिफ्टी सेवन। और ये क्वेश्चन B Sc agriculture four year programme में आ चुका है आज से चार या पांच साल पहले। तो ऐसे क्वेश्चन भी देखने को मिलते हैं, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया 9.1 एक्सरसाइज भी आपको करनी है, इसको छोड़ना नहीं है। जनरली स्कूलों में एक्सरसाइज करवाई नहीं जाती, ये कह के छुड़वा दिया जाता है इस सिलेबस का पार्ट नहीं है, लेकिन ये पार्ट भी अब आपको करना पड़ेगा। तो इस तरह से आपको दो एग्जाम्पल दिए हैं मैंने, इससे आप 9.1 एक्सरसाइज को रिवाइज करेंगे। आज जो हम करने वाले हैं इस टॉपिक में सिर्फ सिलेबस ही रिवाइज करेंगे, कंपटीशन का पार्ट हम इसका कल अगले नेक्स्ट लेक्चर में रिकॉर्ड करेंगे, ताकि आपका बेसिक नॉलेज स्ट्रांग हो जाए और चैप्टर जो है वो रिकॉल हो जाए, रिमाइंड हो जाए भी हमने कैसे पढ़ा हुआ है। चलो नेक्स्ट देखिए, इसी में अगला है इसमें सेकंड टॉपिक जो आता है वो आता है सीरीज। जो मेन टॉपिक स्टार्ट होता है sequence and series में वो होता है A.P से। इसे कहते हैं हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। क्या होती है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन? A.P का मतलब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। जैसे कोई टर्म्स दे दी गई ए, उसके बाद नेक्स्ट टर्म दे रखी है आपको ए प्लस डी, उसके बाद नेक्स्ट टर्म दे रखी है A plus two D and so on. यानी इनमें जो टर्म्स दी हुई हैं इनके बीच में एक रिलेशन मिलेगा। वो रिलेशन क्या होगा? वो आपस में जो डिफरेंस होगा टर्म्स के बीच में वो एक जैसा मिलेगा। और ऐसा जब डिफरेंस सेम चल रहा हो तो उस सीक्वेंस को या उस सीरीज को बोलते हैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। तो ये हमारी इंपॉर्टेंट सीरीज है। इसमें से आप ये मान के चलिए अगर B.Sc Agri का एग्जाम देने जा रहे हो तो इसमें से एक क्वेश्चन पक्का आएगा।
और अगर आप एग्जाम देने जा रहे हो आई I T JEE का तो उसमें भी ये क्वेश्चन पक्का मिलेगा A.P में से। तो चलो, जैसे मैंने टर्म्स लिख दी 2, फिर लिख दिया 5, फिर लिख दिया 8, फिर लिख दिया 11, फिर लिख दिया 14। तो ये सीक्वेंस आप देखोगे तो इसके बीच में क्या रिलेशन चल रहा है, यहाँ डिफरेंस 5 में से 2 चला गया 3 का, 8 में से 5 चला गया फिर 3 का, 11 में से 8 चला जाएगा फिर 3 का डिफरेंस, यानी कि जो डिफरेंस है वो सब में क्या चल रहा है, कॉमन चल रहा है। इसे कहते हैं कॉमन डिफरेंस। क्या कहते हैं इसको हम, कॉमन डिफरेंस। तो इसको डिनोट किया जाता है डी से। और ये हमेशा कैसे निकलेगा, सक्सेसिव टर्म में से प्रोसीडिंग टर्म को माइनस कर दो, यानी कि आगे वाली टर्म में से पीछे वाली टर्म को माइनस करोगे तो वो डिफरेंस आपको पूरी सीरीज में एक जैसा देखने को मिलेगा, जिसको हम बोलते हैं क्या, A.P. क्या नाम दिया गया उसको, A.P अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का। तो जैसे आपने देखा 2, 5, 8, 11, 14 एंड सो ऑन, इनके बीच का डिफरेंस सब में क्या चल रहा है, सेम चल रहा है। तो ये A.P है। क्या है ये, A.P. जो फर्स्ट टर्म होती है इसको डिनोट किया जाता है ए से, तो A is called first term, D is called common difference. वो हमेशा आगे वाले टर्म में से पीछे वाले टर्म को माइनस करने से आएगा, वो हम निकाल लेंगे कॉमन डिफरेंस। ठीक है जी। अब इस पे एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे पूछे जाएंगे या किस टाइप का क्वेश्चन आता है। अगर बेसिक क्वेश्चन की बात करें तो वो सीधा यूं भी पूछ सकता है इसकी नेक्स्ट टर्म बताओ। तो किसी भी A.P सीरीज में नेक्स्ट टर्म निकालना बहुत ईजी होता है। क्यों? क्योंकि इनके बीच का जो डिफरेंस है वही डिफरेंस आगे मिलने वाला है। तो यहाँ डिफरेंस कितने का, 3 3 का। तो 14 के बाद 3 डिफरेंस पे क्या आएगा, 14 में 3 ऐड कर दो, कितना बन गया, 17। तो नेक्स्ट टर्म क्या आ गई इसकी, 17। उससे आगे वाली टर्म भी निकालनी हो तो फिर 3 ऐड कर दो, कौन सा बन गया, 20। तो इस तरह से हम कितनी भी टर्म निकाल सकते हैं अगर नेक्स्ट टर्म पूछी जाए हमसे तो। लेकिन इतना आसान क्वेश्चन कंपटीशन में नहीं पूछा जाता। तो क्या होगा, फिर हमें एकदम जंप करके कोई बड़ी टर्म पूछ लेंगे। जैसे हमें 4-5 टर्म लिख के दे देंगे और कहेंगे इसकी ना टेंथ टर्म बताओ, ट्वेंटियथ टर्म बताओ, इसकी 25 टर्म बताओ, थर्टीएथ टर्म बताओ। जब एकदम बड़ी टर्म पूछ ले तो ये नहीं कि हम ऐसे ऐड करते चले जाएंगे और थर्टीएथ पे जाके बताएंगे भी ये थर्टीएथ टर्म है, ऐसे नहीं, ऐसे तो बहुत टाइम खराब हो जाएगा। उसके लिए एक जनरल टर्म का फार्मूला बनाया गया। वो फार्मूला क्या था, उसको डिनोट किया गया ए एन से। क्या था A N, A plus N minus one into D. तो ये जो एन है this is called term, number of term. भी आपको कौन सी टर्म निकालनी है। जैसे आपको किसी ने कहा कि आप थर्टीएथ टर्म निकालो, तो आप एन की वैल्यू को क्या सब्स्टिट्यूट करोगे, इसमें 30 पुट कर दोगे। तो आपने यहाँ 30 पुट किया, ए प्लस ट्वेंटी नाइन डी बन जाएगा। ये क्या बन जाएगा, ये ए प्लस ट्वेंटी नाइन डी। तो ये थर्टीएथ टर्म आ गई। अब इसमें थर्टीएथ टर्म को निकालने के लिए एक सबसे बड़ी बात जो है वो ये है कि हमें ये देखना पड़ेगा ए और डी की वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा, जिसके बाद हम ये बता सकते हैं कि इसकी थर्टीएथ टर्म क्या है। जैसे इसी की बात करूं मैं इस सीरीज की, इसकी कोई थर्टीएथ टर्म पूछे आपसे, कैसे निकालोगे, आपको ए के प्लेस पे क्या पुट कर लेना है, टू, तो यहाँ पे आपने टू पुट कर दिया। ट्वेंटी नाइन इंटू डी, डी होता है इनके बीच का डिफरेंस, कितना डिफरेंस चल रहा है, थ्री, तो यहाँ पे आप क्या पुट कर दोगे, थ्री पुट कर दोगे। तो twenty nine into three eighty seven, eighty seven plus two कितना आ गया, एट्टी नाइन। तो ये कौन सी टर्म आ गई, एट्टी नाइन, थर्टीएथ टर्म आ गई। तो इस फार्मूले से हमारे लिए क्या हो गया, हमें थर्टी टर्म्स निकालने की जरूरत नहीं पड़ी, हमें एक ही टर्म थर्टीएथ जो टर्म वही हमने डायरेक्ट फार्मूले से निकाल ली, ताकि हमें सारी टर्म बीच वाली टर्म्स निकालने की जरूरत ना पड़े। तो इसको जनरल टर्म का फार्मूला बोला जाता है, इससे हम कोई भी टर्म डायरेक्ट निकाल सकते हैं। तो ये वैसे तो शॉर्टकट में ही काम आता है फार्मूला, लेकिन इससे भी आसान तरीके हम आपको और भी डिस्कस कर रहे हैं नेक्स्ट क्लास में कि कैसे कैसे हम कोई भी टर्म निकाल सकते हैं। तो आज का जो लेक्चर था वो आपका इंट्रोडक्टरी लेक्चर था, जिसमें मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया कि हम जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं वो चैप्टर कैसा है और इस चैप्टर के अंदर हमें किन किन बातों का ध्यान देने की ज़रूरत है, वो सारी मैंने आपको बता दिया। लेकिन जितने भी लेक्चर मेरे जाएंगे बच्चों, मैं पहले क्लियर कर चुका हूँ कि मुझसे आप शॉर्टकट की एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रखें कि मैं शॉर्टकट में ही पढ़ाता हूँ बच्चों को। जो बेसिक लेवल पे तैयारी करनी है वो मैं बेसिक भी करवाऊंगा, ऐसा नहीं है कि बेसिक नहीं करवाया जाएगा, लेकिन शॉर्टकट पे हम कमांड अच्छी रखें ताकि हमारी स्पीड बढ़े। क्योंकि मैथमेटिक्स में हमेशा देखा गया कि बच्चे क्यों पीछे रह जाते हैं कंपटीशन में, क्योंकि उनकी स्पीड ना होना सबसे बड़ा रीजन है मैथमेटिक्स में। तो मेरी कोशिश रहेगी कि मैं जितनी आपकी हेल्प कर सकूं कि किसी भी क्वेश्चन को पाँच पाँच मिनट वाले क्वेश्चन को पाँच सेकंड दस सेकंड में आप सोल्व कर पाएँ, इस टेक्निक से आपको पढ़ाया जाए, ये मेरी पूरी कोशिश रहेगी। तो आज का लेक्चर यहीं पे फिनिश करते हैं, हम कल फिर आगे स्टार्ट करेंगे, सेकंड लेक्चर में हम टॉपिक कंपटीशन लेवल पे स्टार्ट करेंगे। Thank you.